नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। फिल्म अभिनेत्री काजोल ने राजनेताओं पर दिए अपने बयान पर अब सफाई जो है वो पेश कर दी है। काजोल ने एक इंटरव्यू के दौरान राजनेताओं के अनपढ़ होने और उनके विजन पर सवाल उठाए थे। हालांकि अब काजोल ने साफ किया है कि किसी राजनेता का अपमान करना उनका मकसद नहीं था। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे देश में शानदार राजनेता हैं जो देश को सही रास्ते पर चला रहे हैं। वहीं काजोल ने विवाद बढ़ने पर शनिवार को ट्वीट किया, मैं सिर्फ शिक्षा और उसके महत्व पर बात कर रही थी, मेरा मकसद किसी भी राजनेता को अपमानित करना बिल्कुल भी नहीं था। जी हाँ, हमारे पास कुछ शानदार राजनेता हैं जो हमारे देश को सही दिशा जो दिशा में चला रहे हैं। और एक वेबसाइट को दिए इंटरव्यू में काजोल ने इस बात पर जोर दिया था कि देश के विकास के लिए पढ़े लिखे राजनेताओं का होना जरूरी है। उन्होंने कहा था, बदलाव खासकर हमारे इंडिया जैसे देश में बहुत स्लो है, ये बहुत धीरे-धीरे हो रहा है क्योंकि हम अपनी परंपराओं और सोचने की प्रक्रिया में फंसे हुए हैं और हाँ, इसका लेना देना शिक्षा से है। काजोल ने कहा कि आपके पास ऐसे राजनेता हैं जिनके पास एक्सक्लूसिव सिस्टम बैकग्राउंड नहीं है। जी हाँ, माफ कीजिएगा पर मैं तो ऐसा कहूंगी। उन्होंने कहा, मैं ऐसे नेताओं के शासन में रहती हूँ जिसमें से कई लोगों के पास नजरिया ही नहीं है, जो मुझे लगता है कि पढ़ाई लिखाई से आपके अंदर आता है। कम से कम शिक्षा जो है अलग-अलग नजरियों को देखने का मौका देती है। और आपको बता दें कि काजोल इन दिनों अपनी अगली वेब सीरीज द ट्रायल के प्रमोशन में काफी ज्यादा व्यस्त चल रही हैं और ये series American show the good wife का हिंदी एडेप्शन है। और हाल ही में उनकी फिल्म लव स्टोरीज भी रिलीज हुई थी, जिसको भी ऑडियंस का काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा था। तो इस तरह के एंटरटेनमेंट जगत की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।